दोस्तों आज हम चर्चा कर रहे हैं ट्रांस्पोर्ट डेपार्टमेंट की आज जजजर में एक विसालकाए जन्सभा का एक मिटिंग का आयोजित किया जा रहा है सल्युक्ट ट्रांस्पोर्ट मोर्चा इंडिया का हमारे साथ अनुभवी ट्रांस्पोर्टर्स हैं हुकम सिं जी जुड़ चुके हैं सब से पहले तो अपको स्वागत है जी तैंकियो कि आज की का विशे क्या रहने वाला है क्या दिक्कते हैं प्रांस्पोर्टरस के सामने क्या कैना चाहेंगे सबसे भारी तो एक ट्रांस्पोर्ट का इस टेम जो गोलड आ गया ना इस सरकार ने इसको ये दिक्कत ही ट्रांसपोर्ट करती है अब ये ट्रांसपोर्ट नहीं रहा है इसका नाम दिक्कत हो गया क्योंकि डंग डंग पर इस पर दिक्कत आ रही क्या दिक्कत किते हम दिक्त पढ़ाएं पहले दिक्कत तो ये है कि रोड रोड प आज मैंने बंबे का खिराय कर लिया 50,000 रुपी चार बे लीटर डीजल बढ़ जाता जो चार लीटर डीजल में 1400 लीटर डीजल लगता है अब डाउन में उसका तो 5000 का फरक पड़ गया हो शीदा मेरे जेप पिछे गया कहां से मिलेगा हो अजकर हर कमपनी ये कहती है कि कम छोड़ दो तो हर ट्रांसपोर्ट कितना कम छोड़ कर कितना आगे लेगा क्योंकि जो शमस्या आई हुई है कमपनी वाड़े अपनी जगे सचे हैं कि हमारे रामेटरी लितने बढ़ चुके हैं कि हम तुम्हें कहां से दें हो भी अपनी जगे क्योंकि जब से ये सरकार आई है हम तो अब जो आइडिया लगाया जा रहा है अग ये सरकार ऐसी आगी है जैसे समुंदर के अंदर छोटे मचलियां होती है और बड़े मचलिय सब को निंगलती चली जाती आगे और इसता परी साप करती जाती है तो मेरे हिसाब से तो यह पंद साता ऐसे बड़े बड़े आगे हैं अब डिलीवी एक ट्रांसपोर्ट आईए है वो मेरे ख्याल में इतना साप कर देगे कि सुनुदर में लाखो करोड मचलिया है उनको साप जैसे करती है बड़े मचलिय इस तरिके से डिलीवी ट्रांसपोर यह जल्दी है जल्दी आपना कोई दूसरा दंदा करें और शरकार आज गल आपने देख लिए एक स्ट्राइक जो करोगे तो डंडे भी खाऊँगे प्याज भी खाऊँगे जर्मना भी दोगे मार भी खाऊँगे क्योंकि यह आलो गया यहिए शरकार किशी की भी स्ट्रा गरुआ हिया कि अप्वजिशन सरकार की कहीं भी जो संटर में लगा लो स्टेत NOT और अप चाहिए देट की लिख GDP और बहर नहीं है तो यह अपने मर्जी से कर दें स्वह को लागू कर देते हैं उससे यह नहीं देखते हैं जबीदार मरेगा या गरीब आदमी मरेगा रसोई के दाम बढ़ते जा रहे हैं डीजल पेटरों के और यह गैस तो इंडियन की प्रोडेक्शन है पांच मिन्ने में बारा रुपे किलो बढ़ा दी है इसके उपर तो कोई नहीं बोल रहा है हमारे से सीएंजी गाड़िया खेल दुआ दिया सेवंटी फाइब परसेंट ट्रांस्पोर्ट एंचियार में सीएंजी की लेते हैं प्रोडीयर गाड़ पूस्तीर प्रोड्ट नहीं सब्सक्राइब किया चाहि संकत्रराइब किक वेर्यर कोईब बारा ररी सीएंजी करते हैं गाड़े के अंदर इतनी है मेंटेनस उसकी ज्यादा है हमने चलो शी एंजी ले लिए अब शेंजी ले ले लिए तो उसका रेट बढ़ा दिया तो ट्रांस्पोर्टर कहां जाए एक मुद्दा नहीं है इसी तरीके से बहुत ज़्यादा मुद्दे हैं टांस्पोर्टर के दिल पर कोई रखे मुज़ेगा तो वो अपने आशों से आपको ब्याणर करेगा अब इसे ज़्यादा में क्या को क्योंकि कुछ भी हमारे टांस्पोर्ट के बारे हैं परदीप मोदी गुडगावा से हूँ जनरल सेक्टी गुडगावा असेशिशन का मुद्दा ये है कि हम लोग रेट बढ़ाते हैं हमसे पूछते आपने रेट क्यों बढ़ा रहे हैं हम अपने भाड़े बढ़ाते हैं बुले जी डीजल का रेट बढ़ा और स्पेर पार्ट का रेट बढ़ गया उनकी मनुफेक्शिंग रेट बढ़ गया इसलिए हम रेट बढ़ा रहे हैं अभी एक नया मुद्धा आया है के एमपी पे परदान जी आपकी बता रहा हूँ है कि दस परसेंट रेट बढ़ा रहे हैं मैं वही पॉइंट उठाता हूँ कि वो क्यों बढ़ा रहे हैं बोले साब लोग डाउन के अंदर हमें काफी लॉस हुआ मेरे से ज़्यादा लॉस हुआ क्या मैं मोटर वालों सिंगल गाड़ी वाला उन्दस वाले लॉग डॉन में चली नहीं है मेरा लॉस उससे ज़्यादा था उसके बाद दूसरा क्या है हमारा भी तुम रेट क्यों बढ़ा रहे हो आज क्या है टाटा अगर पर दे आपर दा टाटा बारा सो गाड़ी असपोस बनाता है कॉमर्शल एक टाइप की टाटा के आठ वेरियंट है टोटल सरी फेक्ट्रियों में चार जार गाड़ीयां रोज बढ़ती हैं मारूती की कंपनी हमारे गुडगावा के अंदर है ग्यारा हजार रोज गाड़ीयां बनती है रोज उनकी आमदनी बढ़ रही है रोज उनकी 500 गाड़ीयां बढ़ रही है उसके बाद रेट बढ़ा रहे है या तो यह हो हो कि मेरे पर लॉस आ रहा है मेरा टेर भी घिसरा है टेर के रेट बढ़ रहे हैं इसलिए मैं बढ़ा बढ़ाता हूँ वो क्यों रेट बढ़ा रहे हैं मैं सरकार से आपके माध्यम से जानना चाहरा हूँ कि वो रेट क्यों बढ़ा रहे हैं जबकि रोज उनकी आमदिनी में हिजाफा हो रहा है तो ये मा रहे हैं उसमे ट्वाइब रहे हैं मेक है उसा रहे है ुसे टैर फलेक्सिय रहेगा हमारे उपर कोई नहीं सौस्ता जिस दिन भी हैै है टैक्स बढ़ाना है टैक्स बढ़ा दो फिट्नेस बढ़ा दो अब latest क्या करा है EV आ रही है इलेक्ट्रिक वाइकल परदान जी इलेक्ट्रिक वाइकल की जो रेट है पेट्रोल डीजल की गाड़ी से 45% उसका रेट जादा है एक पॉइंट मैं हम बात कर रहे थे अब नमबर दो बात 5 से और 6 साल में उसकी बैटरी चेंज करने पड़ती है है उसकी भी 15 साल है सरकार ने उस पर यह नहीं कहा कि भई इसकी उमर का कोई तुम्हारे पर वो नहीं आप कभी भी चला लो उस पर भी 15 साल ही आएगी अब यह BS6 लाए है हम उसके अंदर अनलेडिड के साथ बिलकुल नो पॉलूशन वाला पेट्रोल और डीजल यूज करें है लेकिन उमर तो वही 15 उससे पॉलूशन कहा है यह बता हुआ आप पॉलूशन कहा है कोई नहीं रोकता मैं गाड़ी लेकता है कार लेते हैं नई का अमर्शन गाड़ी पे क्यों नहीं करते वो एक साल का पॉलूशन वैलेड वो पॉलूशन फिरी क्यों नहीं होती तो यह समस्य है रोज हैं जैसे हमारे अधनिय परदांजी ने आपको बताया कि हम तो एक वो दूद देने वाली गाय है जैसे जिस तरीके से उसको कर लो बो मुद्दा है डीजल पेट्रोल की व्रधी का बड़ा मुद्दा है एक और मुद्दा है एलेक्ट्रिक वीकल्स का लेकर के जिसकी कोस्ट को लेकर के टाइम लिमिट को लेकर के एक बड़ा मुद्दा है जब टाइम लिमिट मातर 15 साल है वही जो पेट्रोल के डीजल पर ला सडकों का निर्मान कर स्रे लेना चाहती है तो उसे पैसा क्यों लेती है एक बड़ा परसन है सबसे बड़ा परसन यही है कि जब सरकारे सडक निर्मान कर बड़े बड़े उधगाटन करती है और प्रतेक सरकार उसका स्रे लेना चाहती है तो आम जन से टोल क्यों सबसे बड़ परसन है दूसरा डीजल पेट्रोल की विर्धी का परसन है और तीसरा जो common जो problems है जो तकरीबन हमने अनुभवी transporters से बात की है सबकी एक ही समश्या है corruption की समश्या है और जो transport department को लेकर के सरकार की और से अंदेखिया है या transport department को सरकार की और से कोई राहत package या उसको promote करने की policy अभी तक सरकार के पास नहीं नजर आई है ऐसी कुछ बाते हमारे पास आई है तो आप जुड़े रहे हैं समश्यार कारी से